सो हेलो एवरीबॉडी, तो आज की इस video में हम लोग allen में JEE NEET की तैयारी के लिए अगर आप आके एडमिशन लेना चाहते हैं तो जो भी अभी अपकमिंग बैचेस वगैरह है उसके बारे में बताने वाले हैं। 10 to 11 moving, 11 to 12 और 12 to 13, यानी कि ड्रॉपर्स के लिए, सबके लिए ये video होने वाला है। तो ध्यान से देखिए इस video में, इसमें बहुत सारी बातें करूंगा, video लंबा हो जाएगा। video लंबा होता है लेकिन यार ध्यान से देखा करो, इससे आपका मैं बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो मैं क्लियर करते हुए चलता हूँ। कभी बहुत बार आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोलते हो कि भैया आपने जो allen वालों का नंबर दिया है उस पर फोन नहीं लग रहा है। तो यार कम से कम मेरा video तो ध्यान से देख लिया करो यार, जिससे आपका डाउट क्लियर हो जाया करेगा। और फोन लगता है, आप फोन करो जब allen वालों को तो वेट करो, शायद नंबर वेटिंग में जाता हो, कुछ रिस्पॉन्स लेट से आता हो कुछ लोगों को, तो इससे घबराने वाली बात नहीं है। खैर चलो छोड़ो, हम लोग चलते हैं अपने मेन पॉइंट पे। मैं आपको लेके चलता हूँ allen की वेबसाइट पे और वहां पे जाके मैं आपको सारी चीजें डिटेल में समझा देता हूँ, राइट।
तो दोस्तों अब मैं आपको लेके आ गया हूँ allen की वेबसाइट पे। मैंने इस वेबसाइट का लिंक अपने video के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। चलिए, तो यहाँ पे हम लोग सेशन 2022-2023 के लिए JEE main plus advance IIT JEE की जिन्हें तैयारी करनी है, जिन्हें आईआईटीएन बनना है भाई, आईआईटीएन वालों देख लो यहाँ पे पहले जो यहाँ पे कुछ टॉपर्स है आईआईटीएंस, मैंने इनका इंटरव्यूज़ ले रखा है, मेरे चैनल पे भी जाके भाई मेहरबानी करके एक बार देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे पहले Nurture के लिए हम स्टार्ट करते हैं। तो Nurture 10 to 11 moving students 2 साल का यहाँ पे कोर्स होता है, लेकिन फ़ी यहाँ पे 1 साल का लिखा रहता है। तो बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि भैया ये 2 साल का फ़ी रहता है क्या, तो नहीं जी, 1 साल का रहता है, बाकी आपको फिर पे करना रहता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो भी अभी कोर्सेज बैचेस वगैरह है वो जो भी स्टार्ट होने वाली है 6 अप्रैल से एक स्टार्ट होने वाला है, एक 3/6 से, एक 17/6 से, जो भी सो फार डेट यहाँ पे है। फिर से ASAT डायरेक्ट टैलेंट टेक्स तीन मोड है यहाँ पे एडमिशन का। तो आप allen का ASAT बोल के इनका एक स्कॉलरशिप कम एडमिशन टेस्ट होता है, यानी कि सेम फॉर्म होता है एडमिशन के लिए भी और स्कॉलरशिप के लिए भी। तो ASAT अगर आप एग्ज़ाम देते हैं तो आपको अप टू 90% तक स्कॉलरशिप मिलेगा। तो आप ASAT का तैयारी करो ना, जो भी पिछला बोर्ड में आपका आया रहेगा उसी में से पूछा जाता है, और 90% तक स्कॉलरशिप मिल जाए इसका मतलब समझ रहे हो, 10 से 20 हज़ार रुपये में ही पढ़ सकते हो यहाँ पे आके allen में, है ना। और इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में जो भी बैचेस वगैरह यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो इंग्लिश मीडियम में जो भी आपको स्टडी मटेरियल्स किताबें दी जाती है वो इंग्लिश में रहती है, और हिंदी मीडियम में जो दी जाती हैं वो आ, मतलब कि स्टडी मटेरियल हिंदी में दी जाती है। और इंग्लिश मीडियम वाली कोर्स में भी टीचर इंग्लिश और हिंदी दोनों मिक्स करके पढ़ाते हैं, ऐसा पढ़ाते हैं कि आपको समझ में आ जाए। Nurture का जो Fee Structure है दोस्तों वो है 1,52,000, एक लाख बावन हज़ार रुपये और लमसम में एक बार में पे करोगे तो one lakh forty six thousand, एक लाख छियालीस हज़ार रुपये। और इंस्टॉलमेंट में पे कर रहे हो तो इंस्टॉलमेंट का यहाँ पे चार्जेस वगैरह दिया हुआ है, आप video को पॉज करके देख लेना। और स्कॉलरशिप के लिए बाद में एक डिटेल video ले आएंगे यार स्कॉलरशिप का क्या, ठीक है, फ़िलहाल अभी इस, इस पे ही फोकस करते हैं। फिर उसके बाद बढ़ते हैं Enthusiast. ये 11 to 12th Moving students के लिए होता है, एक साल का। एक साल में आपको पूरा सिलेबस एक तरह से कवर करवाया जाएगा JEE का, है ना। और ये अभी स्टार्ट होने वाला है 4 तारीख से, 4 अप्रैल से इसका डेट आ चुका है Enthusiast का, या एंथ्यूज भी कहा जाता है। इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में ये बनने वाला है और इसमें डायरेक्ट एडमिशन है, इसमें कोई भी स्कॉलरशिप ऐसा एसेट बोल के नहीं होने वाला है, तो इसमें आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा। जो भी Fee Structure है वो आपको पे करना रहेगा। आ, तो एक चार चार से स्टार्ट हो रहा है, एक चार पाँच से स्टार्ट हो रहा है। और Fee Structure भी एक बार देख लें तो जो Fee Structure है वो है one lakh fifty four thousand और लमसम एक बार में पे करो तो one lakh forty eight thousand और इंस्टॉलमेंट का फ़ी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। इंस्टॉलमेंट में अगर पे करोगे ना तो टोटल अमाउंट पे करना पड़ता है, फिर वहाँ पे आपको डिस्काउंट नहीं मिलता है, यानी कि लमसम में एक बार में जो देते हो कुछ डिस्काउंट जो मिलना रहता है वो नहीं मिलता है, ठीक है भाई साहब। अब एक बार देख लेते हैं Class Venue, कहाँ कहाँ क्लासेस लगने वाली है। तो ये जो चार चार और चार पाँच ये जो स्टार्ट हो रहा है, ये संकल्प सबल समर्थ और साफल्य वन साफल्य टू, संकल्प सबल समर्थ साफल्य वन साफल्य टू। ये यहाँ देखो, ये जो भी एरिया है ना, इंद्र विहार, राजीव गांधी नगर, यहाँ आसपास में ना इन, आ, कोचिंग के बिल्डिंग्स के आसपास में हॉस्टल वगैरह भरे पड़े हैं, तो हॉस्टल के लिए भी कहीं भटकना नहीं है, वहीं मिल जाएगा आराम से भैया, आपको सारा डाउट्स वगैरह सब क्लियर हो जाएगा। बस एक बार kota आ तो जाओ, पहले ही परेशान रहते हो। फिर आता है Leader। Leader होता है 12th पास स्टूडेंट्स के लिए, जो कि 12th पास कर लिए हैं भैया और एक साल ड्रॉप लेके अपना आईआईटी में जाने का सपना पूरा करना चाहते हैं। तो आपके लिए भैया एक तो नौ पाँच से बैच स्टार्ट हो रहा है, एक दस छः से और एक तेरह सात से। और एडमिशन मोड एसेट है और डायरेक्ट है, दोनों मोड है। तो एसेट है तो एसेट के थ्रू दें आप, बिल्कुल स्कॉलरशिप का आनंद उठाएं। और जो Fee Structure वगैरह है वो है one lakh fifty nine thousand, lump sum में एक बार में पे करें तो one lakh fifty three thousand और इंस्टॉलमेंट का जो भी चार्जेस है आपके स्क्रीन के सामने है। फिर हम लोग बात कर लें Class Venue का कि कहाँ कहाँ क्लासेस लगेगी। तो यहाँ से मतलब कि आप देख सकते हो कि नौ पाँच से जो, अ, बैच यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है नौ पाँच से, तो इसका जो क्लास वगैरह है वो संकल्प सबल समर्थ इंद्र विहार साफल्य वन टू राजीव गांधी नगर उधर साइड में ही लगने वाला है। तो ये मोस्टली आईआईटी JEE वाला क्लास ना उधर साइड में ही लगता है, ठीक है।
तो ये I T JEE main plus advance के लिए हमने कवर कर लिया, ठीक है। अब हम लोग कवर करेंगे सिर्फ जिन्हें सिर्फ JEE मेंस की तैयारी करनी है allen में आके, है ना। तो 2022-2023 के लिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जिन्हें सिर्फ और सिर्फ JEE मेन की तैयारी करनी है उनके लिए हम लोग बात कर रहे हैं। तो फटाफट चलेंगे। यहाँ पे भी टॉपर्स का आप देख सकते हो, मैंने इंटरव्यूज़ करके डाल रखा है। मेरे, मेरे ख्याल से मैंने अंशुल का भी शायद डाल ही रखा होगा। फिर से सिद्धांत का देखना, सिद्धांत का मैंने इंटरव्यू डाल रखा है। सिद्धांत यार बहुत ही मस्त बंदा है, इसने बहुत अच्छे से इंटरव्यू दिया था। तो चलो यहाँ पे Nurture के लिए बात करते हैं, ten to eleven moving students के लिए। तो यहाँ पे जो क्लासेस बैचेस स्टार्ट होने वाला है फेज़ वन, फेज से कंफ्यूज ना हो, फेज से बैच ही समझो, वो 6 अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है। एडमिशन मोड डायरेक्ट है और टैलेंट टैक्स है, दो मोड है, और मीडियम इंग्लिश मीडियम है, है ना। इंग्लिश मीडियम में भी क्लासेस वगैरह आपकी लगेगी, तो टीचर आपको इंग्लिश और हिंदी मिक्स करके पढ़ाएंगे, ऐसा पढ़ाएंगे कि समझ में आ जाए। स्टडी मटेरियल आपको इंग्लिश में मिलेगा। फिर उसके बाद 4-5 से बैच स्टार्ट हो रहा है, उसके बाद 3-6 से, उसके बाद भी अगर कुछ होने वाला रहेगा तो मैं वीडियो बना के ज़रूर बता दूंगा, तो परेशान ना होना, ठीक है। और Fee Structure जो है वो है 77,000 और लमसम में एक बार में पे करो तो 74,000। तो सिर्फ जिन्हें JEE मेन की तैयारी करनी है उनका Fee Structure कम है, ठीक है। मैंने कि जो कि JEE एडवांस में Fee Structure ज़्यादा था ना, जे जिन्हें सिर्फ JEE मेन प्लस एडवांस की तैयारी करनी थी, लेकिन जिन्हें सिर्फ JEE मेन की करनी है उनकी 77,000 और एक बार में पे करें तो 74,000 और इंस्टॉलमेंट का अमाउंट यहाँ पे दिया हुआ है। अब Class Venue के बारे में देख लेते हैं, तो क्लासेस कहाँ लगने वाली है। अब आप देख लो, 6 4 4 5 और 3 6 शामिक, शामिक तलवंडी में क्लासेस लगने वाली है। यहाँ पे इस, यानी कि यहाँ पे इस ये जो बिल्डिंग है allen की, वहाँ क्लास लगेगी। तो शायद मैंने यहाँ का ना कैंपस टूर करके डाल रखा है मेरे चैनल पे, आप एक बार चेक कर लेना। अगर नहीं होगा ना तो बता देना, मैं वीडियो ले आऊँगा, टेंशन वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। चलो भैया, तो ये Nurture का हो गया। अब एंथ्यूज के बारे में, Enthusiast के बारे में बात कर लेते हैं eleven to twelfth moving students के लिए। तो eleven to twelfth moving students जो है आ, वो अभी 6 4 और 4 5 से यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है। एडमिशन मोड डायरेक्ट है और इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में यहाँ पे बैचेस स्टार्ट होने वाली हैं। और Fee Structure जो है वो है 82,000, बयासी हज़ार रुपये, और लमसम में एक बार में पे करें तो 79,000 रुपीज़ आपको पे करना रहेगा। और यहाँ पे Class Venue वगैरह चेक कर लिया जाए तो क्लास शामिक तलवंडी, इसका भी शायद मैंने कैंपस टूर करके रखा है अपने चैनल पे, आप एक बार प्लेलिस्ट जाके देख लेना। मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट बना हुआ है allen कैंपस टूर बोल के, वहाँ पे आपको ये वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है। चलो भैया, ये हो गया Enthusiast वालों के लिए। अब बात करते हैं Leader 12 पास स्टूडेंट्स के लिए।
तो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे नौ पाँच और पंद्रह छः ये दो डेट में यहाँ पे कोर्सेज बैचेस जो भी बोल लीजिए स्टार्ट होने वाला है। एडमिशन वो डायरेक्ट है, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में स्टार्ट होने वाला है। बहुत लोग पूछते कि भैया सिर्फ JEE मेन ले या JEE मेन प्लस एडवांस ले, Leader कौन सा बेटर होगा? तो यार देखो अपना लेवल आप देख लो, अगर आपको बेसिक से पढ़ना है तो सिर्फ JEE मेन Leader वाला कोर्स ले लेना, और अगर आपका बेस स्ट्रॉन्ग है और आपको लगता है कि एक साल तैयारी करोगे तो अच्छा स्कोर कर सकते हो, तो फिर मेन प्लस एडवांस वाला कोर्स लेना, ठीक है। Fee Structure जो इसका है वो है एटी एट थाउजेंड, लमसम एक बार में पे करो तो एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ लगेंगे। और जो यहाँ पे Class Venue साकार, साकार बिल्डिंग में क्लासेस लगने वाली है। तो JEE मेन Leader कोर्स का जो क्लासेस है वो साकार में काफ़ी सालों से लग रहा है। जब मैं भी था Leader कोर्स में तो मेरी भी क्लास यहीं लगी थी साकार में ही। खैर चलो, साकार का मैंने कैंपस टूर करके डाल रखा है, वो प्लेलिस्ट चेक कर लेना मेरे चैनल पे, पता चल जाएगा कि भाई क्लासरूम और बिल्डिंग वगैरह कैसा है, ठीक है। इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में ये कोर्सेज बैचेस बनने वाला है, तो ये क्लियर कट हो गया, ठीक है। तो अब हम लोग बात करेंगे प्री मेडिकल NEET यूजी वाले एस्पायरेंट्स के लिए जिन्हें NEET की तैयारी के लिए allen में आना है। तो सेशन 2022-2023 के लिए हम बात कर लेते हैं। तो Nurture से शुरू करेंगे। यहाँ पे ten to eleven moving students के लिए दो साल का कोर्स होता है, लेकिन Fee Structure यहाँ पे एक साल का ही लिखा रहता है, तो कंफ्यूज मत होना, बाद में पूछते हो भैया ये फ़ी एक साल का है कि दो साल का है, ठीक है। तो यहाँ पे छः चार से अभी बैच स्टार्ट होने वाला है, उसके बाद चार पाँच तीन छः सत्रह छः ये सारे डेट्स हैं। और छः चार वाला जो स्टार्ट होने वाला है वो इंग्लिश मीडियम में स्टार्ट होगा। तो टीचर इंग्लिश और हिंदी दोनों मिक्स करके पढ़ाते हैं, ऐसा पढ़ाते हैं कि समझ में आ जाए। बाकी जो आपको स्टडी मटेरियल दी जाती है वो इंग्लिश में रहता है, और हिंदी मीडियम वाले में स्टडी मटेरियल हिंदी में रहता है, टीचर हिंदी में पढ़ाते हैं। एडमिशन मोड ऐसे डायरेक्ट टैलेंट एक्स रखा है। यार एक चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आज से कुछ साल पहले मेरे अगर पुराने वीडियोज़ अगर आप उठा के देखोगे तो यानी कि NEET डिवीज़न में NEET की तैयारी के लिए ASAT एग्ज़ाम नहीं होता था, है ना। ASAT के थ्रू Scholarship मिलता है नाइन्टी परसेंट तक। तो allen वालों ने ना NEET में भी ASAT एग्ज़ाम रख दिया, जो कि यार बहुत अच्छा है। इससे ये होगा कि बच्चे Scholarship ले पाएंगे। तो आप ASAT की भी तैयारी करो, है ना। जो भी पिछला बोर्ड में आपका आया रहेगा ना वही आता है। आप डरो मत, ASAT दो, इससे आपको अप टू नाइन्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट जितना भी आपको Scholarship मिले भाई। मान लो कि अगर एक लाख फ़ी है, पचास परसेंट भी Scholarship मिला तो पचास हज़ार रुपये में आप आके आप भाई ऑफलाइन पढ़ पाओगे। समझ रहे हो ना बात को? तो ये पॉइंट है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो भी टोटल अमाउंट है, जो भी फ़ी है वो है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, और लमसम एक बार में पे करोगे तो एक लाख उन्नीस हज़ार रुपये आपको पे करना रहेगा। और जो भी इंस्टॉलमेंट वाला अमाउंट है वो यहाँ पे लिखा हुआ है, राइट।
अब Class Venue देख लेते हैं कि क्लासेस कहाँ लगेगी। तो यहाँ पे छः चार वाला जो है वो संज्ञान, संज्ञान टू, सम्यक, सम्यक टू, फिर उसके बाद चार पाँच वाला रिलायबल टावर। तो ये संज्ञान और सम्यक बिल्डिंग जो है ना दो, इसका मैंने कैंपस टूर कर रखा है। और ये जो रिलायबल टावर है रोड नंबर एक पे, इसका भी मैंने कैंपस टूर कर रखा है। और एक सत्रह छः दो हज़ार बाईस वाला भी जो बैच स्टार्ट हो रहा है सुपत में नया नौरा बारह रोड पे, तो इसका भी मैंने कैंपस टूर कर रखा है, मैंने अपने चैनल पे video डाल रखा है, तो आप एक बार जाके चेक कर लेना, राइट। तो ये Nurture वालों का हो गया। अब Enthusiast वालों का बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे Enthusiast वालों का अगर हम लोग बात करें तो आप देख लीजिए यहाँ पे कि Enthusiast हो गया आपका किसके लिए, eleven to twelfth moving students के लिए, राइट। तो इलेवन टू एक साल में आपको NEET की तैयारी करवाई जाएगी। अभी जो भी बैच स्टार्ट होने वाला है वो पाँच चार से स्टार्ट होने वाला है, उसके बाद तीन पाँच से। एडमिशन मोड डायरेक्ट है। और पाँच चार वाला जो है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में स्टार्ट हो रहा है, तीन पाँच वाला इंग्लिश मीडियम में स्टार्ट हो रहा है, राइट। और जो Fee Structure है वो है एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये, one lakh twenty eight thousand. और टोटल माने कि लमसम में अगर आप पे करोगे तो एक लाख बाईस हज़ार रुपये आपको पे करने रहेंगे, ठीक है। Class Venue वगैरह दिखा देता हूँ आपको, क्लासेस कहाँ लगेंगे। तो यहाँ पे पाँच चार वाला जो है वो संज्ञान, संज्ञान टू, सम्यक, सम्यक टू, लैंडमार्क सिटी कुनाड़ी। तो लैंडमार्क सिटी का मैंने video बना रखा है, संज्ञान और सम्यक बिल्डिंग का मैंने कैंपस टूर कर रखा है। मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक कर लेना allen कैंपस टूर का, वहाँ आपका जो भी डाउट है क्लियर हो जाएगा। फिर से एक तीन पाँच वाला जो स्टार्ट हो रहा है वो संज्ञान, संज्ञान टू, सम्यक, सम्यक टू, साकार, राजीव गांधी नगर, इन सब का कैंपस टूर कर रखा है। आप मेरे चैनल पे जाके एक बार चेक कर लेना ना, आपका डाउट वगैरह क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे batch fee, admission mode direct, medium सब क्लियर है। Enthusiast के बाद आता है दोस्तों एंथ्यूस प्रो। तो इसको हम स्किप करेंगे। रीज़न यही है कि इसमें आप देख सकते हो कि जो भी कोर्सेज बैचेस का डेट वगैरह है बारह दस दो हज़ार इक्कीस, बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, ये सब पार हो चुका है, है ना, तो कोई मतलब नहीं बनता है। अब हम लोग Leader के लिए बात कर लेते हैं, यानी कि Droppers के लिए। तो दोस्तों Leader की बात कर ले तो ये क्लास ट्वेल्व पास स्टूडेंट्स के लिए होता है। एक साल का ये कोर्स होता है, यानी कि एक साल का ड्यूरेशन होता है, जिसमें आपको एक साल में NEET की तैयारी करवा दी जाती है। और 2023 में आप NEET का एग्ज़ाम यानी कि दोगे अगर ऑब्वियसली इसमें आप एनरोल करोगे तो। और जो बैच स्टार्ट होने वाला है वो आठ चार से स्टार्ट होने वाला है। एडमिशन मोड डायरेक्ट है, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में ये कोर्स जो बैच है वो स्टार्ट होने वाला है। और यहाँ पे जो टोटल फ़ी है वो है one lakh thirty six thousand, एक लाख छत्तीस हज़ार रुपये। और लमसम एक बार में पे करोगे तो एक लाख तीस हज़ार रुपये आपको पे करना रहेगा, ठीक है। और Class Venue आपको मैं दिखा दूँ तो क्लासेस जो है वो आठ चार वाला जो Leader कोर्स स्टार्ट होने वाला है वो सुपत नया नौरा बारह रोड पे स्टार्ट होने वाला है। तो सुपत जो है allen की एक बिल्डिंग है नया नोहरा बड़ा रोड पे, मैंने इसका कैंपस टूर कर रखा है, आप जाके मेरे चैनल पे देख सकते हो। वहाँ पे मैंने हॉस्टल पीजी से भी रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बना रखी है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। आपका सारा डाउट्स वगैरह सुपर से भी रिलेटेड क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने कवर कर लिया Leader वगैरह का। बहुत सारे लोग Achiever का पूछते हैं, तो Achiever का अभी अपडेट तो नहीं आया है। Achiever का जब अपडेट आएगा तो मैं video बना के आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो allen की वेबसाइट का भी लिंक मैंने दे दिया, आप इस पर भी विजिट करके रेगुलर चेक करते रहें। जो भी अपडेट या जो भी ऐसा क्रैश कोर्स या कुछ वैसा allen वाले लॉन्च करते हैं तो अपडेट यहाँ पे आते रहता है, ठीक है। तो हॉस्टल स्कूल से भी रिलेटेड बहुत सारे लोगों को जानना रहता है कि भैया हॉस्टल और स्कूल के बारे में भी बता दिया करो। मैं आपको एक प्रो टिप देता हूँ, इसको आप ध्यान में रखना। जब आप kota आओगे allen में, तो यहाँ पे allen की जो भी बिल्डिंग में जाओगे वहाँ पे allen का A S W S office होता है, हॉस्टल डेस्क होता है, स्कूल डेस्क होता है। तो वहाँ पे आपको स्कूल और हॉस्टल से रिलेटेड जो भी जानकारी चाहिए होती है वो आपको दे दी जाती है और आपका जो भी डाउट्स वगैरह है वो क्लियर हो जाता है। हॉस्टल से भी रिलेटेड डाउट्स वगैरह जो भी है क्लियर हो जाता है। और आ, और भी आपके मन में कुछ डाउट वगैरह है तो मैंने खुद का भी अपना भाई kota बैकपैकर यहाँ पर नंबर दे रखा है, है ना। तो मेरी भी टीम है वहाँ पे, आप उनसे भी कांटेक्ट करके उस सब के बारे में भी इंफॉर्मेशन ले सकते हो, ठीक है। तो बस यही सारा पॉइंट रहा, होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और भी डिटेल में एक video ले आएंगे एनरोलमेंट से रिलेटेड, तो वो भी आप देख लेना। तो फिलहाल आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और कुछ मन में आपका डाउट वगैरह है तो वो कमेंट करके बता दो, ठीक है। तो आज की इस video में इतना ही, video लंबा हो गया है बट स्टिल आपके लिए काम का रहा होगा। So thanks for watching, have a nice day ahead.